आज हम लोग कटहल का अचार बनाएँगे, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ये मेरा कटहल का अचार मैंने डाला था, बीस दिन हो चुका है। देखिए कितना अच्छा से सॉफ्ट हो गया है ना। ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए, एकदम यम्मी बना है ये खा। अब आपको बनाने की विधि बताते हैं। मैंने कटहल लिया है, ये दो किलो पाँच सौ ग्राम है। इतना बड़ा कटहल का अचार खाने में ना बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत बड़ा कटहल रहता है तो उसका भी अचार उतना अच्छा नहीं लगता है जितना इसका परफेक्ट है। इतना बड़ा का कटहल का आप खाइएगा तो। इस तरह से घर में आप, मैंने काटा है। आप बाहर से भी इसको कटवा के छील करके ला सकती हैं। और फिर थोड़ा ताज़ा ही लें और कटहल को तो अचार अच्छा बनता है इसका। इस तरह से हम लोग काट लेंगे, फिर इसको दो फाक और करेंगे और इसको अच्छे से छील लेंगे। और छोटे छोटे बहुत बड़ा टुकड़ा नहीं काटेंगे, आपको जिस हिसाब से मैंने मीडियम साइज़ का ही इसका टुकड़ा मैंने काटा है, इस तरह से इसको छील लीजिए और छोटा छोटा टुकड़ा इतना बड़ा मैंने इसका रखा है। इस तरह से काट लिया मैंने पूरा और इसको अच्छे से दो तीन पानी से वॉश कर लेंगे ताकि सारा इसमें जो है इसका थोड़ा सा कस्सापन भी रहता है, वो भी दूर हो जाएगा और इसमें थोड़ा सा मतलब कि चिपचिपा सा दूध जैसा रहता है ना, वो भी इसका हट जाएगा। तो आपका अचार एकदम अच्छा और साल पर, साल का दो तीन साल आराम आराम से चलता है कटहल का अचार। इस तरह से वॉश करके और इसको पानी से निकाल करके इसको दो घंटा के लिए धूप में डाल देंगे। देखिए मैंने धूप में इसको डाल दिया है दो घंटे के लिए और फिर इसका हम लोग अचार बनाएँगे। चलिए मसाला का तैयारी करते हैं हम लोग। इसमें मैंने जीरा, ब्लैक पेपर, धनिया धनिया का जो बीज है, जमाइन, कलौंजी, सौंफ, मेथी मेथी के दाने और सारे को मैंने एक एक टेबलस्पून मैंने लिया है। और यह खटाई पाउडर है और मैंने मिक्स करके लिया है सरसों को, काला सरसों कम लिया है और और पीला वाला ज़्यादा लिया है। और मैंने पचास ग्राम सूखा मिर्च लिया है, पचास ग्राम। और इसमें जीरा ऐड करके सबको थोड़ा, जीरा को पहले लाल मिर्च देंगे, फिर जीरा देंगे, फिर इस तरह से सारा मसाला को डाल करके अच्छे से इसको भून लेंगे।
ये मैंने मेथी भी डाल दिया इसमें, अच्छे से भुनेंगे। और मैंने जो इसमें खटाई लिया है, वो आम को मैंने सुखा लिया था, घर का है, आप आमचूर भी ले सकती हैं। मैंने घर में ही आमचूर तैयार किया था। आम के समय में उसको काट करके और इसको धूप में सुखा करके रख लिया था और मिक्सी में मैंने चला लिया था। अब इसमें कलौंजी, जमैन, सौंफ सारा को डाल करके इस तरह से चला लेंगे। अब इसमें मैंने सरसों भी मैंने डाल दिया और सरसों डालने के बाद चूल्हा को ऑफ़ कर देंगे। अब इसमें खटाई, देखिए मेरा घर का बना हुआ आमचूर पाउडर है, डाल करके इसको चला लेंगे। देखिए रेडी हो गया मसाला और धूप से भी इसको मैंने ले आया है। अब इसमें नमक डालेंगे। नमक अच्छे मात्रा में डालें इसमें। अचार में अगर नमक कम हो जाएगा आपका तो अचार ख़राब होने का डर रहता है। टर्मरिक पाउडर मैंने एक टेबलस्पून दिया है और नमक मैंने तीन टेबलस्पून मैंने डाला है इसमें। और हींग एक टीस्पून डाला है। सरसों का तेल आप का कटहल जितना होता है, अगर एक किलो कटहल का आप बना रही हैं तो इसमें आधा के जी से ज़्यादा ही आपको सरसों का तेल मैंने डाला है इसमें। कच्चा ही सरसों का तेल डाला क्योंकि इसको धूप में डालेंगे। अब मैंने ऊपर से भी सौंफ, कलौंजी और जमाइन को डाल देंगे। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और इसको अच्छे से मिला लेंगे और धूप में इसको इसी तरह डाल देंगे। अभी इसको जार में नहीं डालेंगे। इस तरह से मिला करके धूप में इसको डाल देंगे। और धूप इतना आजकल का भी कड़ा है ना कि पूरा आपका अचार एक ही दिन में एकदम अच्छा से धूप देखिए अच्छा से लग गया। अब इसको जार में कर देंगे हम लोग। इसको जैक फ्रूट भी बोला जाता है। इसको मतलब कि खाने मीठा, इसका तो फल भी इसको बोला जाता है, सब्ज़ी भी बोला जाता है, आप जैसे भी खाएँ। और बहुत मात्रा में इसमें जो है आयरन पाया जाता है। आप जब कटहल काट के रख देंगी थोड़ा देर तो देखेंगे कि ना पूरा काला पड़ गया, उस हिसाब से आपको पता ही चल गया होगा कि आयरन कितना मात्रा में इसमें पाया जाता है। और विटामिन ई भी रहता है जो आँख के लिए आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और प्रोटीन से भरपूर रहता है ये। देखिए, इस तरह से मैंने जार में इसको कर दिया है। अब इसको हम लोग ढक करके धूप में इसको कम से कम दस दिन तक धूप में डालेंगे इसी तरह और आपका बीस दिन में तैयार एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें मैंने तेल को और ऐड किया है और आपका अचार बन के रेडी हो जाएगा। आप साल भर तक आराम से बना करके खाइए और कटहल के फ़ायदे भी बहुत हैं। आँख की रोशनी के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। विटामिन सी भी इसमें पाया जाता है।
देखिए अचार आपका बनके मतलब अभी इसको थोड़ा और धूप लगाएँगे, बनके आपका रेडी हो जाएगा बीस दिन में। फिर खाइए, खिलाइए और मेरा रेसिपी आपको कैसा लगता है हमें ज़रूर बताएँ, लाइक और सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें।